Hi everyone, welcome to my channel Naturence Beauty World. कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ डार्क स्किन पर HD bridal makeup tutorial. बहुत ही यूज़फुल वीडियो होगा क्योंकि मैं इसमें मिक्स करने वाली हूँ कुछ अलग अलग प्रोडक्ट। आपके क्वेश्चन रहते हैं कि मैम क्या हम एक ब्रांड के साथ दूसरा मिक्स कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा और आइज़ लुक बहुत ही सुंदर होगा। ये है मेरी ब्राइड, आप देख सकते हैं, और इनका मेकअप के बाद ये था इनका लुक। और आइज़ मेकअप आपको बहुत नेचुरल और लाइट होते हुए बहुत ही सुंदर लगेगा। तो इस वीडियो में आप सीखेंगे कुछ नया और अच्छा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जब भी हम अपनी ब्राइड का मेकअप करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं अपनी ब्राइड की स्किन कि कौन सी स्किन है और कैसा अंडरटोन है और स्किन टोन क्या है, क्योंकि ऑयली स्किन है, नॉर्मल स्किन है, तो स्किन केयर भी आपको उसी तरीके से करनी होगी। यानी मेकअप करने से पहले क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजर और स्किन अंडरटोन देख के और स्किन टोन देख के आपको फाउंडेशन सेलेक्ट करने होंगे, यानी कलर सेलेक्ट करने होंगे। तो यहाँ पर इनकी ऑयली स्किन है और प्रोडक्ट आप प्लम के यूज़ कर सकते हो, बायोटिक के यूज़ कर सकते हो या फिर गुड वाइब्स के। क्लिनजिंग किया है, उसके बाद टोनर किया है, उसके बाद मॉइस्चराइज़र। और अब मैं यहाँ पर HD makeup कर रही हूँ तो मैंने यूज़ किया है HD प्राइमर जो कि L.A. Girl का है, आपको इजीली मिल जाएगा purplle.com पे। जितने भी प्रोडक्ट यूज़ करूँगी सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप इजीली चेक कर सकते हैं। ऐप का, ऐप को डाउनलोड करके आप प्रोडक्ट भी ले सकते हैं। और आप अगर मेरा कूपन कोड इस्तेमाल करते हैं तो आपको मिलता है टेन परसेंट और ज़्यादा ऑफ। तो यहाँ पर देखेंगे प्रोडक्ट के साथ ही आप पूरा, अगर लिप्स फटे हुए हैं तो आप कोई भी स्मूथ स्क्रब लेके, लिप्स स्क्रब जो आते हैं आप वो करिएगा, उसके बाद लिप बाम करिएगा। और उसके बाद सबसे पहले यहाँ पर हमारा स्किन केयर पूरा हो चुका है, उसके बाद हम मेकअप पे आ जाते हैं। मेकअप में सबसे पहले हम आईब्रोज को डिफाइन कर लेते हैं। आपकी आईब्रोज पतली है, मोटी है, थोड़ी ऊंची है नीचे, तो उसके अकॉर्डिंग आप शेप बनाइएगा। आईब्रोज को डिफाइन करने के लिए आप ले लेंगे म्यूजिक फ्लावर का जेल लाइनर और उसके बाद स्पूली लेंगे। स्पूली की हेल्प से जितना भी प्रोडक्ट एक्स्ट्रा होता है उसको हटा देंगे। उसके बाद आ जाता है हमारा आइज़ पे। आइज़ पे अगर बहुत ज़्यादा डार्क एरिया होता है तो वहाँ पर हम करते हैं कलर करेक्शन। यहाँ पर मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ L.A. Girl का ऑरेंज, ये है ऑरेंज कंसीलर जिससे हम करेंगे कलर को करेक्ट। डार्क एरिया है तो ऑरेंज कलर का यूज़ करते हैं, थोड़ा सा लाइट है तो आप येलो यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से ब्रश की हेल्प से लगाएंगे और अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर से इसे सेट करेंगे ताकि हमारा डार्क एरिया कवर हो जाए। आप देखेंगे इसे कंप्लीट लगाने के बाद ये मेकअप ट्यूटोरियल मैं आपको ए टू जेड बता रही हूँ ताकि आप इजीली अगर मेरे चैनल से सीख रहे हैं तो आपको सीखने में बहुत ही हेल्प मिले। उसके बाद लेंगे लाइट कलर का कंसीलर। ये इजीली आपको मिल जाते हैं purplle.com पे ही। ये है L.A. Girl के H D pro concealer. H D product use कर रही हूँ तो मैं कंसीलर भी एच डी ही लूँगी, फाउंडेशन भी एच डी ही लूँगी और कॉम्पैक्ट या लूज़ पाउडर भी एच डी ही यूज़ करूँगी। और अगर आप ब्लशर या कोई आई शेडो वगैरह लेना चाहते हो वो नॉर्मल भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर इस तरीके से लाइट कंसीलर लिया मैंने थोड़ा सा, यानी फेयर लेंगे यहाँ पर। ये मिल जाता है आपको Classic Ivory और इनके लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप प्रोडक्ट देखने के लिए मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिएगा और मेरी पुरानी वीडियोस देखने के लिए भी मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करिएगा। इस तरीके से आईब्रोज़ के ऊपर से भी शेप देखें देंगे ताकि मेकअप के बाद जो आईज़ पे हाईलाइटिंग होती है हमारी आईब्रोज़ वो अच्छे से दिखाई दे। और जब हम ये लाइट कलर का लगाते हैं तो इस पर क्या होता है, हमें आई शेडो के कलर भी बहुत ब्राइट मिलते हैं और हमारी आईज़ पे बहुत अच्छा लुक आता है आई शेडो का। इस तरीके से अब इसको आईज़ बेस जो हमने बनाया था उसको मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से सेट किया था, बट उसके बाद हमें पाउडर से भी बहुत ज़रूरी होता है सेट करना। पाउडर यहाँ पर ले लेंगे आप L.A. Girl का एच डी कॉम्पैक्ट पाउडर या लूज़ पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आई शेडो हमेशा अपनी मनपसंद यूज़ करती हूँ। मेरे पास कुडोज़ की आई शेडो पैलेट है जिसका मैंने ग्रीन कलर यूज़ करूँगी मैं आइज़ के नीचे वाले एरिया पे, लेकिन यहाँ पर मैं रूट कॉस्मेटिक की आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ जिसमें कि आपको दिखाऊंगी बिल्कुल नेचुरल आई शेडो बहुत ही अच्छी लगेगी। ज़रूरी नहीं है कि हम अपनी ब्राइड को बहुत ज़्यादा डार्क कलर लगाएं तो ही हमारी ब्राइड सुंदर लगे। मैंने यहाँ पर बिल्कुल नॉर्मल शेड लिया है, थोड़ा सा रेड में मिक्स किया है, थोड़ा सा ब्लैक और ब्राउन, जिससे कि आप देख रहे हो इतना प्यारा सा एक शेड बन गया है। फ्रंट में मैं अपने L.A. Girl के कंसीलर से हल्का सा कट क्रीज दे रही हूँ जो कि आपको लगेगा हाफ कट क्रीज का लुक मिलेगा। और यहाँ पर मैं गोल्डन शिमर यूज़ करूँगी, बट गोल्डन शिमर लगाने से पहले आप कंसीलर को अच्छे से सेट करेंगे, उसके बाद पाउडर से सेट करेंगे और फिर इसके बाद आप सिल्वर देना चाहते हैं, ब्रॉन्ज देना चाहते हैं, गोल्डन देना चाहते हैं, कॉपर, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कलर लगाएंगे। पहले यहाँ पर इस तरीके से, और फिर फिंगर की हेल्प से जब भी हम शिमर आई शेडो यूज़ करते हैं तो हम फिंगर की हेल्प से करते हैं, क्योंकि ब्रश में वो प्रोडक्ट एक तो हमारी स्किन पे झड़ जाता है और ऊपर से उसके जो शाइन होते हैं वो भी हमें प्रॉपर नहीं मिलती है। आप देख सकते हो इतना हो जाएगा तो हम अपने आई शेडो को यहीं पर छोड़ देंगे, जो थोड़ा बहुत होगा वो मैं लास्ट में फाइनल करके बताऊँगी आपको। इसके बाद लाइनर ले लेंगे, आप ओ थ्री प्लस का लेना चाहें तो ले सकते हैं। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर का, दोनों का ही इस्तेमाल करना चाहते हैं क्योंकि लॉन्ग लास्टिंग है, एच डी मेकअप कर रहे हैं तो थोड़े से अच्छे लाइनर यूज़ करिएगा। अच्छे ना भी हो अगर मीडियम बजट में आपके पास तो लॉन्ग लास्टिंग ही लगाइएगा। दूसरी आइज़ को भी इतना ही कंप्लीट कर लेंगे। पहले लाइट हल्का सा रेड शेड लिया है मैंने, फिर पीछे से थोड़ा सा ब्राउन लिया है, उसके साथ हल्का सा ब्लैक मिक्स किया है। शेड की मिक्सिंग करते हुए चलेंगे ताकि आपको दिखाई भी ना दे और थोड़ा अच्छा लुक भी आए। लहंगा रेड शेड का था तो मैंने इसलिए थोड़ा ऊपर रेड लिया है। अगर आपकी ब्राइड का लहंगा हल्का सा पिंक है या कोई और शेड है तो आप लेंगे। ये देख सकते हैं लाइनर मेरे हाथ में है शुगर और ओ थ्री प्लस के। तो दोनों ही लॉन्ग लास्टिंग है और काफ़ी अच्छी। और इस तरीके से कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लॉन्ग विंग निकाल निकाल निकालें, तो मैंने विंग्स भी बिल्कुल नहीं निकाले। उसके बाद आईज़ को यहीं छोड़ देंगे और आगे चलेंगे अपने स्किन पे। यहाँ पर सबसे पहले करेंगे हम करेक्शन। आप देखेंगे आपकी ब्राइड की स्किन पे कहाँ कहाँ पर दाग हैं या किस तरीके के हैं, लाइट हैं, डार्क हैं या क्या है, तो आप देखेंगे। मेरी ब्राइड के आईज़ के नीचे का एरिया थोड़ा डार्क है, माउथ के पास थोड़ा सा है, तो वहाँ पर मैं ऑरेंज कंसीलर का यूज़ कर रही हूँ। ये है हमारा कलर करेक्शन, जिससे कि हम करेक्ट करते हैं अपने स्किन के अनइवन टोन को। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर, आप ये मत सोचिएगा कि इतनी इतनी फास्ट चलाना है, मैंने थोड़ी सी स्पीड लगा दिया ताकि मेरी वीडियो थोड़ी शॉर्ट हो जाए, आपको ज़्यादा लॉन्ग भी ना देखनी पड़े। तो स्पीड के कारण आपको लग रहा होगा कि मैं फास्ट कर रही हूँ, बट हाथ बहुत हल्का चलाना है, सिर्फ इसको सेट करना है डैप डैप करके, हटाना नहीं है, क्योंकि हम अपने जितना भी डार्क एरिया उसको छिपा रहे हैं। इस तरीके से आप देख सकते हो। उसके बाद ले लेंगे येलो कंसीलर, जो हमारा कलर करेक्शन होते हैं, इसमें हमारे कंसीलर ही होते हैं सारे। कलर करेक्शन के जो शेड होते हैं वो अलग होते हैं, जैसे येलो, ऑरेंज, ग्रीन, पिंक। मैंने वीडियो बनाया हुआ है कंसीलर पे, वो आप देख सकते हैं, या आप कॉन्टूरिंग सीखना चाहते हैं तो भी आप मेरे वीडियो देख सकते हैं। मैंने डिटेल में वीडियो दी हुई है, बहुत ईजी होता है आपके लिए सीखना। अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हो, आपको मेकअप नहीं करना आता है तो नॉर्मल से शुरू करिएगा और अच्छे से सीख सकते हैं। तो मैंने डार्क को छुपाने के लिए या ऑरेंज को छुपाने के लिए थोड़ा सा येलो लगाया है इस तरीके से। इसे भी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से सेट कर लेंगे, जैसा कि मैं कर रही हूँ। आप देख रहे हो कितना अच्छे से धीरे धीरे स्किन को लेके आएंगे हम फेयर की तरफ। ऐसा नहीं है कि डार्क स्किन पे आप मेकअप करो एक ही दम से डार्क स्किन पे आप फेयर कलर लगा देंगे तो वो थोड़ी देर में ग्रे हो जाएगा, उससे आपका मेकअप भी डल लगेगा। आपको उस टाइम तो लगेगा कि आपने गोरा किया है, लेकिन आपको डल लगेगा। और गोरा कोई ज़रूरी नहीं होता है, आपकी ब्राइड चाहे डार्क है कुछ भी, आप सिर्फ उसके फीचर्स को उभारिएगा तो मेकअप उसी से बहुत सुंदर लगता है। तो धीरे धीरे अब देख सकते हो मैं इनका स्किन टोन लगा रही हूँ। डार्क स्किन का आपको L.A. Girl में मिल जाता है, या आप पैक में फाउंडेशन लेना चाहते हैं तो भी आपको मिल जाते हैं, या आप L.A. Girl की एच डी फाउंडेशन लेना चाहते हैं तो भी आसानी से मिल जाते हैं। बट मैंने यहाँ पर किया है फॉरएवर 52 का इस्तेमाल, और जो कि बहुत ही अच्छा है, मैंने उसी का मिक्स एंड मैच किया है, क्योंकि मेरे पास जो भी प्रोडक्ट होते हैं मैं उनको मिक्स करके कर लेती हूँ। उसके बाद हाईलाइटिंग एरिया के लिए लेंगे हम एच डी फाउंडेशन, जो कि मैं आपको दिखाने वाली हूँ। बट एक बार बेस कंप्लीट होने से पहले आप एक बार पॉलिशिंग ब्रश से अच्छे से सेट कीजिएगा, ताकि कोई भी आपको एक्स्ट्रा प्रोडक्ट दिख रहा है तो वो हट जाए। ये है एच डी की फाउंडेशन पैक की, और दूसरी है एच डी की L.A. Girl की फाउंडेशन। हाईलाइटिंग आप उभारना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है तीसरा शेड भी पूरे फेस पर लगाएं, आप हाईलाइटिंग एरिया को उभार लीजिएगा थोड़े से फेयर देने के लिए, जैसा कि मैं कर रही हूँ। मैं अब उस फेस पे ज़्यादा नहीं करूँगी, हाईलाइटिंग एरिया को उभार दूँगी, जिससे कि मेरी ब्राइड का फेस बहुत ही अच्छा लगेगा और मेकअप भी उभर के आएगा। इस तरीके से हमारे हाईलाइटिंग पार्ट आईज़ के नीचे का होता है, आप वी शेप में लगा लीजिएगा, ये इस शेप में लगाइएगा, नोज़ पे करिएगा, फोरहेड पे करिएगा, अपर लिप्स के आसपास करिएगा, चिन पे, और थोड़ा सा अपनी जो लाइन से ऊपर।
ये हमारे सारे हाईलाइटिंग पार्ट है और ब्यूटी ब्लेंडर से सेट करेंगे ये इस तरीके से हमारे, और जितना हमारा कॉन्टूरिंग एरिया होता है उसको हम छोड़ देते हैं। आप चाहे तो साथ के साथ कॉन्टूरिंग भी कर सकते हैं, बट मैं आपको सिंपल तरीका बता रही हूँ उसमें, क्योंकि किसी किसी को प्रॉब्लम होती है कि वो अच्छे से दोनों को सेट नहीं कर पाता है, तो पहले आप हाईलाइटिंग कर लीजिएगा, बाद में आप कॉन्टूरिंग कर लीजिएगा। और इस तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही सेट करिएगा इसको भी। आप देखेंगे कितना उभर के आ जाएगा। और धीरे धीरे जब हम बेस बनाते हुए चलते हैं, धीरे धीरे स्किन से मिलाते हुए, तो वो बहुत अच्छे बनते हैं और लॉन्ग लास्टिंग भी होते हैं। आप एक ही दम से White कलर का फाउंडेशन लगाएंगे डार्क स्किन पे तो वो बहुत ज़्यादा ग्रे भी हो जाएगा, आपका मेकअप थोड़ी देर में काला भी दिखाई देगा। तो इस तरीके से बेस बनाएंगे तो बिल्कुल अच्छे से आपको अच्छा लगेगा बेस भी। और यहाँ पर अब मैंने कर लिया है कंप्लीट। और उसके बाद मैं पहले आइज़ के कॉन्टूरिंग करने से पहले आइज़ के पास जो हमने लगाया था फाउंडेशन, उसको बनाना पाउडर से आप वहीं पर सेट कर दीजिएगा, ताकि आप आइज़ मेकअप कर पाएँ और जब तक आप कॉन्टूरिंग करें तो वहाँ पर लाइन भी ना आए, क्योंकि कई बार यहाँ पर लाइन आ जाती है। अगर आप इसको छोड़ के कॉन्टूरिंग करने लगते तो वहाँ पर लाइन आ जाती, तो उससे पहले ये भी ध्यान रखिएगा। और कॉन्टूरिंग में यहाँ पर कोई क्रीम कॉन्टूरिंग नहीं कर रही हूँ, मैं पाउडर कॉन्टूरिंग कर रही हूँ, जो कि आपको L.A. Girl में, जैसा कि मैं शिवाना का दिखाती हूँ वैसे ही आपको L.A. Girl में ईजिली मिल जाता है फोर इन वन, जिसमें कि आपको एक हाइलाइटर मिलता है, दो ब्लशर और एक कॉन्टूर मिलता है। और इस तरीके से नोज़ की और अपने चिक एरिया पर जितनी आपको ज़रूरत है उतना ही कीजिएगा। ये नहीं कि आपकी ब्राइड का फेस बहुत ही छोटा है और आप उसको भी डीप कॉन्टूर करें तो उससे और ज़्यादा फेस छोटा हो जाएगा। और अब करिएगा मेकअप को सेट। बनाना पाउडर जहाँ लगाया आइज़ के नीचे वहाँ पर सेट मत करिएगा, और फेस है जो वहाँ पर पूरा मेकअप आप सेट कर लीजिएगा। अब आवाज आ जाते हैं आइज़ पे। यहाँ पर मैं ग्रीन लगा चुकी थी, थोड़ा सा कैमरा चलाना भूल गई थी। और यहाँ पर मैंने लगाया है एक्वा ग्रीन की जगह थोड़ा सा मेहंदी कलर ग्रीन जो होता है, क्योंकि इनकी ज्वेलरी में वही शेड है और अच्छा लुक आता है उससे। आप देखेंगे आइज़ बहुत ही सुंदर लगेंगी सिंपल होते हुए भी। और यहाँ पर फिर लगा लेंगे ग्रीन। लगाने के बाद आइज़ के फ्रंट कॉर्नर पे लगाएंगे हल्का सा सिल्वर और गोल्डन मिक्स, कोई गोल्डन नहीं लगा रही हूँ सिंगल। और उसके बाद मैं लगा रही हूँ पर्पल का जेल लाइनर, जो कि बहुत लॉन्ग लास्टिंग है, वाटर प्रूफ है और ऐसे ही सेट रहता है। उसके बाद इसी से आप आईब्रोज़ को भी एक बार सेट करिएगा, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है बाद में फिनिशिंग देना। हम इतना प्रोडक्ट लगाते हैं तो कहीं ना कहीं आईब्रोज़ पे थोड़ी बहुत वाइट वाइट हो जाता है, तो ऐसा नहीं कि आपने एक बार बना दी तो आप दोबारा ना करें। आप बेस बनाने के बाद उसको एक बार क्लियर करिएगा अच्छे से। और अब लगाएंगे ब्लशर। ब्लशर आप देख रहे हो मैं नॉर्मल पैलेट किट से लगा रही हूँ, क्योंकि इसमें जो शेड है वो बहुत ही अच्छे हैं और मुझे थोड़ा सा पिंक सा चाहिए था इनके लिए। और यहाँ पर लगा दिया मैंने थोड़ा सा ब्लशर, दोनों ही उस पर शेप को देखते हुए लगाएंगे आप ब्लशर भी। उसके बाद आप देखेंगे बेस बनने के बाद अगर आपको आई शेडो कहीं ना कहीं बहुत लाइट लगती है तो आप बैक से थोड़ा सा डार्क करिएगा, ये आप खुद देखेंगे कि आपको कैसी लग रहे हैं। उसके बाद आप लगा लेंगे फेक आई लैशेज़। यहाँ पर मैं अगर आप लगाना चाहते हो HD makeup में तो पैक के भी लगा सकते हैं, जो आपको 285 के मिल जाती हैं। और ये देख सकते हैं।
तो काफ़ी अच्छा लुक आता है और आप देखेंगे आई शेडो का लुक, बट आइज़ मेरी अभी अधूरी है, मैं थोड़ा और करने वाली हूँ। दोनों में आई लैशेज लग चुकी है, आई लैशेज लगने के बाद लुक देख सकते हैं। और अब लगाएंगे ऊपर से लाइनर। यहाँ पे अगर आप जेल लाइनर का यूज़ करना चाहते हैं तो भी कर सकते थे, लेकिन मैं यहाँ पे लिक्विड लाइनर ही यूज़ कर रही हूँ ओ थ्री प्लस का। आप लगाना चाहे तो शुगर का भी मैंने लिंक दिया है और इसका भी दिया है, दोनों में से कोई भी। और देख सकते हो मैंने कोई विंग्स नहीं निकाले हैं, ज़्यादा मोटा लाइनर नहीं किया है, कोई डार्क आई शेडो नहीं किया है, कुछ भी नहीं किया है, बट आइज़ लुक आपको बहुत सुंदर लग रहा है। आ, सुंदर लग रहा हो तो मुझे बताइएगा, मैं खुद ही तारीफ़ कर रही हूँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उसके बाद आप लगा लेंगे purplle का White Kajal. इसमें आपको दो मिलते हैं purplle में, बट ये वाला मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको प्रॉपर White शेड मिलता है इसका, और एक बार लगाने से ही आप देख सकते हो, जैसा कि हम चाहते हैं कि हमें ऐसा, आ, काजल मिल जाए White जो एक ही बार में अच्छा लुक दे। आप देख सकते हैं। और आइज़ के अंदर मैंने लेंस लगाए थे। लेंस मुझसे कई बार पूछते हैं कि मैम कौन से लगाए हैं। फ्रेश लुक के लगाती हूँ जो आपको इजीली मार्केट में वन एटी रुपीज़ में मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छे रहते हैं, वन डे के रहते हैं। आप इन्हें दो बार भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप अच्छे से इनको रखते हैं। यहाँ पर मैंने लिप्स को शेप देने के लिए आउटलाइन कर रही हूँ और प्रॉपर बाहर भी दिया है मैंने। ये है Stay Quirky Lip Pencil जो कि बहुत ही स्मूथ चलती हैं, काफ़ी अच्छी हैं और लॉन्ग लास्टिंग भी है। आप चाहें तो इनको भी लगा सकते हैं, लेकिन ब्राइड हमेशा चाहती है कि वो डार्क कलर ही लगाए, तो यहाँ पर मैं चेंज करूँगी। उससे पहले मैं लगा रही हूँ फेसिस का मस्कारा। दोनों आइज़ में इस तरीके से लगा लेंगे। अपनी फिंगर को अड़ा के भी लगा सकते हो, नॉर्मल ऐसे लगाना चाहते हो तो भी लगा सकते हो। और आप देख सकते हो मेरी ब्राइड का फेस। और इसके बाद हाइलाइटर लगाएंगे। किसी ने मुझसे क्वेश्चन किया था कि मैम एलिमिनेटर में क्या फ़र्क है, तो यह है फेसिस का एलिमिनेटर। हाइलाइटर से थोड़ा सा ज़्यादा शाइन देता है ये और काफ़ी अच्छा और मेरा बेस्ट है फेसिस का एलिमिनेटर। आप देख सकते हैं मेकअप में शाइन भी इसकी, और मुझे बहुत पसंद भी आता है ये। तो आप जितने भी प्रोडक्ट मैं दे रही हूँ सभी के लिंक एक बार चेक कर लीजिएगा और देख सकते आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इस मेकअप में क्या अच्छा लगा और आइज़ लुक किस किस को पसंद आया। हाईलाइटिंग एरिया पर भी एक बार कर लेंगे इस तरीके से। मैं एलिमिनेटर ही यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पर भी पतली ब्रश से ही लगाएंगे। मैंने ये भी ट्रिक बताई हुई है कि आंखों का मेकअप जल्दी जल्दी करना चाहते हो तो किस तरीके से करें। और देख सकते हैं मेरी ब्राइड का पूरा फेस। मैंने इस मेकअप को सेट किया था एच डी मेकअप फिक्सर से, जो कि था पैक का। और बिंदी आप देख लेंगे, मैं हमेशा चेक करके दिखाती हूँ कि मेरी ब्राइड को पसंद आ रही है या मुझे अच्छी लग रही है नहीं लग रही है, फिर मैं चेंज कर देती हूँ। और ये देख सकते हो कितनी सुंदर स्किन लग रही है। मेरी ब्राइड मेकअप देख के बहुत खुश थी। ज्वेलरी इनकी अपनी थी, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं थी, बाईस सौ रुपये की थी। मुझसे किसी ने लिंक मांगा था कि मैम लिंक दीजिएगा। ज्वेलरी हम लिंक से नहीं मंगाते हैं, मेरी क्लाइंट भी लाती है तो सदर मार्केट से लाती हैं, मैं भी लाती हूँ तो सदर मार्केट से लाती हूँ। हाँ, जो एक दो एक्स्ट्रा ज्वेलरी होती है तो लिंक आपको सिम सिम पे मैं दे देती हूँ, लेकिन वो नॉर्मल सेट होते हैं, bridal नहीं होते हैं। और यहाँ पर देख सकते हो मैं डार्क लिप शेड यूज़ कर रही हूँ। डार्क लिप शेड आजकल मैं ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ purplle का H D velvet liquid lip shade, जो कि हर ब्राइड चाहते हैं कि उनका लिप शेड छूटे ना। आप चाहें तो purplle का एक क्रियॉन में भी लगा सकते हैं, वो भी बिल्कुल नहीं निकलता है। और ये है एच डी, आप इसमें स्टेक्यू का भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं, बट ये है बहुत ही प्यारा सा रेड जो हमेशा ब्राइड चाहते हैं कि मुझे यही शेड चाहिए। और आपको आइज़ लुक अच्छा लगे, कुछ नया लगे मेकअप में, या आपको मेकअप करने का तरीका पसंद आता है तो ज़रूर बताइएगा। गिव अवे में पार्टिसिपेट कर रहे हैं आप तो जल्दी से जल्दी कर लीजिएगा, जिन्होंने नहीं किया है वो भी। और गिव अवे में आपको क्या करना होगा, मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा, शेयर करना होगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली को। उसके बाद स्क्रीनशॉट लेके मुझे भेजने होंगे। और ये किया था मैंने इनका हेयर डू, आप देख सकते हैं। ये वीडियो आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। All about hair पर मैंने अपलोड किया हुआ है इनका वीडियो, वहाँ पर ज़रूर चेक करिएगा। और जिसने नहीं देखा है मेरा वो चैनल देख सकते हैं। और मेरी डॉटर का चैनल प्रिया सैनी ऑफिशियल, अगर आपने नहीं देखा तो वो भी देखिएगा, वहाँ पर भी रिव्यू मिलते हैं, मेकअप वीडियो मिलती है आपको बहुत ही अच्छी अच्छी। और आज किए थे हमने पाँच छः मेकअप, दो ब्राइड थी मेरी। ये है इनका final look red lip shade के साथ, माथा पट्टी के साथ, और देख सकते हैं फेस कितना अच्छा लग रहा है। थी दूसरी bridal, इनका है क्रायलॉन का, और ये है एच डी। तो देख सकते हैं दोनों ही साथ में किए थे। स्टूडेंट कर रही थी लाइट मेकअप और दो मेकअप और किए हुए हैं, वो स्टूडेंट ने किए थे, मैंने सिर्फ ब्राइड की थी। और बीच बीच में हेयर स्टाइल वगैरह भी मैंने ही किए थे। ये देख सकते हैं, ये भी इन्होंने ही किए हुए हैं जितने हैं। और काफ़ी कुछ था आज के दिन। आपको कुछ नए नए मेकअप लुक मिलेंगे, आपकी ख्वाहिश पर है। स्टार कॉस्मेटिक के भी यूज़ किए हुए हैं मैंने प्रोडक्ट, आपको दिखाऊंगी कि क्या फ़ायदा उनसे करने से या क्या नुकसान है। और यहाँ पर आपको ये मेकअप लुक पसंद आए या मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को ढेर सारा प्यार दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा मेरी वीडियोस को, बेल बटन को ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और यहाँ पर वॉइस गायब हो गई थी, मेरी ब्राइड बहुत खुश थी, वो बोल रही थी कि मेकअप उन्हें बहुत पसंद आया, जो वो चाहती थी उससे कहीं ज़्यादा उन्हें अच्छा लगा। तो आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को ऑन करिए। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लेके, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.